So welcome back again guys, कैसे हो यार आप सभी लोग। होप करता हूँ कि आप सभी लोग मस्त होंगे। मैं सुमित लेके आ गया हूँ आपके लिए फिर से एक नए मॉड पर वीडियो। सो गाइस आज के इस मॉड पे हम करने वाले हैं Audi A8 के मॉड का रिव्यू। सो गाइस फ्रंट से इसकी शुरुआत करें तो फ्रंट से आप इसकी हेडलाइट्स वगैरह देख सकते हो जो कि एकदम रियलिस्टिक आपको मिलने वाली है। एंड ग्रिल वगैरह सब कुछ आपको रियलिस्टिक मिलने वाला है। ग्रे कलर की ये Audi A8 है जो कि दिखने में बहुत ही प्यारी है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो आप साइड प्रोफाइल इसकी देख सकते हो जो कि दिखने में एकदम बढ़िया लगती है। एंड इसके एलॉय व्हील काफ़ी अच्छे और काफ़ी बढ़िया है। रियर की बात करें तो गाइज आप रियर से इसका लुक देख सकते हो, थोड़ा लैम्बोर्गिनी यूरस की तरह इसका लुक आता है, या फिर यूरस वालों ने इससे टेपा या ऑडी वालों का उन्होंने टेपा तो पता नहीं मेरे को, बट काफ़ी अच्छा वो लगता है पीछे से दिखने में। सो गाइज मैं आ चुका हूँ कार के अंदर और मॉड के साथ क्या फीचर मिल जाता है आपको बता देता हूँ। पहले वाले से डोर, सेकंड से बोनट एंड थर्ड से आपका ORVMs on and of हो जाएंगे। एंड नॉर्मल डोर से आपके सारे डोर खुल जाएंगे, बूट खुलने का आपको इसमें ऑप्शन नहीं मिलता है। एंड गाइज ये मॉड अभी वर्जन 1 है तो इसमें आप ग्लिच वगैरह देख सकते हो कि नीचे रोड वगैरह और दरवाजे साइड से पूरे नहीं दिख रहे हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आपको दिख पा रहा होगा तो आप समझ जाएंगे कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। सो गाइज अभी इसमें थोड़ा और अपडेट की ज़रूरत है। तो आप देख सकते हो साइड में कितने ग्लिच हैं इसमें। तो ये अपडेट होगा दूसरे वर्जन में, मतलब वर्जन 2 में, तो ये अच्छा हो जाएगा। बट जब सारे डोर वगैरह क्लोज हो जाते हैं, अपनी फिटिंग में आ जाती है पूरी गाड़ी, तो बहुत ही बढ़िया लगती है। बट रूफ में काफ़ी आपको ग्लिच देखने को मिलेगा। सो गाइज आपने इंटीरियर देखा होगा इसका, मैंने आपको डैशबोर्ड वगैरह दिखा दिया। एंड गाइज अगर मैं इसकी स्पीडोमीटर की बात करूँ तो प्रॉपरली तरीके से वर्किंग एंड लाइट ऑन होने के बाद वो काफ़ी बढ़िया लगता है। एंड वाइपर भी प्रॉपरली तरीके से वर्किंग है। सो गाइज आप लुक देख सकते हो इसका, हेडलाइट वगैरह भी प्रॉपरली तरीके से वर्क करती है। एंड गाड़ी ओवरऑल बहुत ही बढ़िया है। एंड गाइज इसमें मेरे को एक चीज़ की कमी लगी कि इसमें सनरूफ नहीं है, अगर सनरूफ होता तो काफ़ी बढ़िया रहता।
एंड गाइस ब्रेक मारने पे इसकी जो ब्रेक लाइट है वो बहुत ही प्यारी लगती है। साइड में आपको विंडो पे क्रोम की गार्निश मिल जाती है जो कि काफ़ी इसका लुक अच्छा कर रही है। सो गाइस अगर इसमें बात करें तो आपको मॉड में काफ़ी छोटी लग रही होगी, बट रियल लाइफ में ये बहुत ही ह्यूज मैमथ जैसी है, बहुत ही बड़ी है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। एंड इसमें आपको 5 सीटिंग का ऑप्शन मिलने वाला है जो कि काफ़ी बढ़िया है। एंड गाइस सनरूफ का इसमें कमी है, अगर सनरूफ हो जाता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो गाइस वो जो साइड में ग्लिच था तो पहले हम उसको चलते हैं ठीक करने। तो पहुंच चुके हैं हम पेट्रोल पंप में और यहीं पे साइड में पेट्रोल पंप है। तो अब हम कराएंगे फ्यूल रिफिल और फ्यूल रिफिल कराने के बाद वो ग्लिच ठीक हो जाएगा। एंड ये ग्रे कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है, शाइन कर रहा है धूप के साथ, तो काफ़ी सही है। एंड इंटीरियर देख सकते हो, आपको वुड फिनिश और लेदर वाला इंटीरियर मिलने वाला है। सामने आपको ऑडी के 4 छल्ले दिख जाएंगे जो कि काफ़ी बढ़िया है। एंड गाइज मैंने ब्रेक मारा तो ब्रेक काफ़ी बढ़िया है। एंड जैसे ही मैंने एक्सेलरेट करा तो इसका पिकअप भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो आप देख सकते हो कि कैसे इसने पिकअप पकड़ा, मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। एंड ब्रेक काफ़ी सही है, एकदम रुक जाती है।
जो कि गाइज इस मॉड को काफ़ी बढ़िया बनाता है। सो गाइज अगर आप इस मॉड को डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। मॉड बिल्कुल फ्री है, कोई भी पासवर्ड की इसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। सो गाइज अब हम इसको लेके चलेंगे हाईवे पे और यहाँ पे टेस्ट करेंगे हम इसकी टॉप स्पीड का कि इसकी टॉप स्पीड क्या है और कंट्रोलिंग वगैरह और स्टेबिलिटी ओवरटेक लेते हुए टर्न लूँगा जब मैं लेफ्ट और राइट को, तो कैसे ये परफॉर्म करती है। तो वीडियो में बने रहना। जो भी वीडियो को पहली बार देख रहा है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन याद से प्रेस कर देना ताकि कोई भी मॉड मिस ना करो। सो गाइस आप देख सकते हो इसे हाईवे पे चलते हुए बहुत ही प्यारी लग रही है और ग्रे कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है। अगर आपको ये ग्रे कलर चाहिए तो आप मुझे डीएम कर देना मेरे इंस्टाग्राम पर, तो आप वहाँ से जाके मैं मतलब आपको वहाँ पे शेयर कर दूँगा। नहीं तो आप गूगल पे जाके इसे सर्च कर लेना, या फिर आप कोई सा भी दूसरा कलर इसमें यूज़ करना चाहते हो तो ऑनलाइन मतलब गूगल में जाके सर्च करना सॉलिड कलर अपने अकॉर्डिंग जो सा आपको चाहिए और उसे डाउनलोड करके इस पर अप्लाई कर देना और इस पर अप्लाई हो जाएगा। सो गाइज़ आप देख सकते हो ये इसको रोड पर मतलब पुल पर चलते हुए ब्रिज पे काफ़ी अच्छा लुक इसका आ रहा है पीछे से। एंड ये बहुत थोड़ी सी छोटी लग रही है बट रियल लाइफ में सच में बहुत बड़ी है, मैंने देखा था इसको। तो गाइज ओवरऑल अगर मॉड की बात करें तो यार काफ़ी बढ़िया तरीके से परफॉर्म करी है। इसकी ब्रेकिंग भी बहुत अच्छी है, इसकी कंट्रोलिंग भी बहुत सही है, स्टेबिलिटी भी मुझे काफ़ी सही लगी। बट ये है कि हाँ जब पूरी हाई स्पीड में आ जाएगी तो तब थोड़ा आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है। सो गाइज अगर मैं इसकी टॉप स्पीड की बात करूँ तो 235 तक आराम से पहुंच जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एंड उसके बाद इसकी ब्रेकिंग भी काफ़ी तगड़ी है, जो इस मॉड को काफ़ी बढ़िया बनाता है। सो गाइज ओवरऑल मॉड काफ़ी सही है, आप डाउनलोड कर सकते हो इसे डिस्क्रिप्शन से। तो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन याद से प्रेस कर देना ताकि कोई भी मॉड मिस ना करो। सो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ अगले मॉड एंड अगली वीडियो में।